Hello everyone, welcome to StudyIQ IAS Hindi. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह आठ बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं जिसमें साइंस एंड टेक के अलग अलग टॉपिक्स को हम डिस्कस करते हैं। आज हम एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है फ्यूल। फ्यूल जिसको ईंधन कहा जाता है, इसके बारे में आज बहुत सारी चीज़ें देखेंगे। बहुत सारे टाइप्स के फ्यूल्स होते हैं, तो उन सारी चीज़ों के बारे में आज क्लासिफिकेशन, जो वर्गीकरण होता है, उन चीज़ों को हम समझेंगे कि भाई फ्यूल क्यों ज़रूरी होते हैं। तो एकदम बेसिक से हम इसको स्टार्ट करेंगे और इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं आपको, तो वो आसानी से आप बना पाएंगे। तो शुरू करेंगे हमारा सेशन। उससे पहले कोई भी तरह के डाउट्स हैं सोशल मीडिया हैंडल पे जुड़ सकते हैं। लेक्चर की पीडीएफ ऊपर दिए गए टेलीग्राम ग्रुप से आप डाउनलोड करेंगे और भी कोई तरह के इश्यूज होंगे तो वो मुझे बताएंगे। तो देखिए, हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं? ईंधन के बारे में पढ़ रहे हैं। तो अगर कोई ईंधन है, कोई फ्यूल है, तो इसकी ज़रूरत क्यों है? तो देखिए, सबसे पहली चीज़, एक चीज़ पढ़ी होगी जिसमें आपने पढ़ा होगा कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, ऊर्जा का संरक्षण का नियम पढ़ा है आपने। भाई ऊर्जा का संरक्षण का नियम कहता है कि एनर्जी को ना क्रिएट किया जा सकता है, ना डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, ना इसको उत्पन्न किया जा सकता है, ना इसका विनाश किया जा सकता है। क्या हो सकती है एनर्जी? तो one form to another form होती है। ये आपने कई बार सुना हुआ है। लेकिन जब आप फ्यूल के केस में देखेंगे तो फ्यूल करता क्या है? क्या एक तरह की एनर्जी को दूसरी तरह की एनर्जी में बदलता है? तो अगर हम बात करें ये वाला जो स्टेटमेंट, एक प्रकार की ऊर्जा को दूसरे प्रकार की ऊर्जा में परिवर्तित जो है वो हो सकती है, तो उसको होने के लिए कोई ना कोई एजेंट तो चाहिए। अब आपका अगर हम बात कर रहे हैं कि एक पेपर रखा हुआ है, इस पेपर के पास एक माचिस भी रखी हुई है। अब ये जो पेपर है, ये माचिस इसको जला सकती है क्या? नहीं जला पाएगी। कब तक? जब तक इसमें आग नहीं लगेगी। मतलब अगर आप इसको, इस माचिस को किसी ऐसे पदार्थ के ऊपर टकराएंगे जो जिससे ये ज्वलनशील हो, जिसमें कंबशन हो, तब जाकर चीजें होंगी। तो बेसिकली यहाँ से जो फायर उत्पन्न हो रहा है वो किसी भी तरह की एनर्जी नहीं है, वो क्या है, एक एजेंट है जो इसको एक फॉर्म ऑफ एनर्जी से दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में तब्दील कर सकता है। तो इसलिए आपका एनर्जी तो सब चीजों के अंतर्गत है, ना वो एनर्जी बन रही है ना वो एनर्जी खत्म हो रही है। Law of conservation of energy तो हर जगह लागू हो रहा है, लेकिन यहाँ पर जो मुद्दे की बात है वो ये है कि बेसिकली वो एनर्जी को आप एक तरीके से दूसरे तरीके में किसकी मदद से करते हैं, तो इसको जो मदद मिलती है वो मिलती है फ्यूल्स की।
वो मिलती है किसकी, ईंधन की। तो ईंधन की मदद से वो चीज़ करवाई ली जाती है। जैसे कि अगर हम बात करें कार का इंजन चल रहा है, तो कार का इंजन जो है वो क्या कर रहा है, वो उस ईंधन का उपयोग कर रहा है, फ्यूल का यूज कर रहा है कि petrol की गाड़ी है आपकी या diesel की गाड़ी है, तो उस petrol diesel से उसका इंजन वर्क कर रहा है और आप एक एक फॉर्म ऑफ एनर्जी से दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में वो कन्वर्ट हो रहा है। ना एनर्जी क्रिएट हो रही है ना ट्रांसफॉर्म हो रही है, यहाँ पर बस एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित हो रही है। तो कौन कर रहा है परिवर्तन, तो ये जो है ईंधन का प्रयोग यहाँ पर होता है। अब अगर एक माचिस से कागज जला है तो उस कागज से जलाने से क्या आपकी कार जल पाएगी? नहीं जल पाएगी, लेकिन petrol से चल पाएगी। तो ईंधन के अंतर्गत भी अलग अलग प्रकार होते हैं, सबकी अलग अलग कैलोरीफिक वैल्यू होती है, सबकी अलग अलग एफिशिएंसी होती है, किससे कितना ईंधन जलाने पर कितनी चीजें मिलती हैं, ये जो है ईंधन की जो है प्रकार पर निर्भर करता है। ये ईंधन किस प्रकार से मिलता है इस चीज को भी समझेंगे। तो आपको एक मोटी मोटी बात समझने आई कि भाई ऊर्जा का संरक्षण के नियम ने हमें यह बताया ना ऊर्जा को उत्पन्न किया जा सकता है ना विनाश किया जा सकता है। Energy is neither be created nor be destroyed, can be transform from one form to another, but how we can transform from one form to another, हम कैसे एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित कर सकते हैं। तो बीच में आ जाते हैं ऐसी चीजें जिनको हम कहते हैं फ्यूल। तो फ्यूल एक तरह का एजेंट है, एक तरह का मध्यस्थता का, एक कैटलिस्ट का काम कर रहा है जो उसको एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित करने में मदद करता है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि भाई ईंधन है क्या असल में, तो ईंधन वे पदार्थ हैं जिन्हें जलाए जाने पर वे वायु ऑक्सीजन के संपर्क में आकर ऊष्मा उत्पन्न करते हैं, हीट डेवलप करते हैं, और इस प्रकार के पदार्थ में एक अथवा एक से अधिक जो दहनशील तत्व होते हैं, कंबस्टिबल एलिमेंट्स की उपस्थिति होती है, जैसे कि carbon, हाइड्रोजन, सल्फर, ये सारी चीजें उसके अंतर्गत प्रेजेंट होती है, जिसके कारण क्या होती है, वो कंबस्ट होते हैं, मतलब उनके अंदर कंबशन होता है, उनके अंतर्गत दहन होता है। उस दहन से क्या मिलता है, तो ऊर्जा उत्पन्न होती है, और उस ऊर्जा की मदद से हम कई चीजों का जो है संचालन करते हैं, जैसे गाड़ियां चलाना, जैसे घर के अंदर खाना बनाना, कई तरह की हीटिंग सिस्टम में। तो ये सारी चीज़ों के लिए हमें क्या चाहिए होती है, ऊर्जा चाहिए होती है। तो ऊर्जा जो है उत्पन्न किससे हो रही है, उसी के अंतर्गत होने वाली एक घटना जिसको हम क्या कह रहे हैं, कंबशन या दहन। तो किसी ईंधन तथा ऑक्सीजन के मध्य उच्च ताप पर संपन्न वो रासायनिक अभिक्रिया, मतलब फ्यूल, यहां पर कौन चीज आ रही है, फ्यूल आ रही है और ऑक्सीजन आ रहा है। फ्यूल और ऑक्सीजन के बीच में क्या हो रहा है, एक हाई टेम्परेचर पर जो केमिकल रिएक्शन हो रही है, रासायनिक अभिक्रिया हो रही है, जिसमें ईंधन के जलने पर क्या उत्पन्न हो रही है, हीट उत्पन्न हो रही है, ऊष्मा उत्पन्न हो रही है, उसको दहन कहलाती है। और दहन की प्रक्रिया में ईंधन की रासायनिक ऊर्जा जो केमिकल एनर्जी है वो किस में बदल जा रही है, थर्मल एनर्जी में। मतलब जो रासायनिक ऊर्जा है वो परिवर्तित हो रही है ऊष्मीय ऊर्जा में, और वहां से रूपांतरित होकर हमें क्या प्रोवाइड कर रही है, एक ऊर्जा का ही प्रकार दे रही है, और उस ऊर्जा का प्रयोग जो है हम अलग अलग चीजों में कर रहे हैं। तो ये जो ऊर्जा है वो हमें कहाँ से मिल रही है, फ्यूल से मिल रही है। तो फ्यूल जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और उनके अंतर्गत ये कंबशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखिए कई तरह के पदार्थ होते हैं, इस आ, मतलब पूरे हम जिस वर्ल्ड में रह रहे हैं, जिस संसार में रह रहे हैं, तो हमें कुछ पदार्थ ऐसे मिलेंगे जो कंबस्टेबल हैं, कुछ नॉन कंबस्टेबल हैं, कुछ दहनशील है, कुछ गैर दहनशील है। तो अगर हम दहनशील की बात करें, ऐसे प्राकृतिक अथवा कृत्रिम पदार्थ जो आग एवं ऑक्सीजन के संपर्क में आने पर स्वयं जलते हैं और ऊष्मा उत्पन्न करते हैं अथवा किसी अन्य पदार्थ के दहन की प्रक्रिया में सहायक होते हैं, दहनशील पदार्थ कहलाते हैं। जैसे लकड़ी आप जला लीजिए, खुद भी जलेंगी और साथ साथ ऊष्मा भी देगी, कोयला जलेगा तो भी होगा, पेट्रोलियम पदार्थ, ये सारी चीजें क्या दे रही हैं आपको, तो ये कंबस्टेबल मटेरियल हैं जो दहन हो सकते हैं, जो जिनके अंदर कंबशन हो सकता है। कुछ ऐसे भी होते हैं जो कुछ नहीं करते हैं, बस जो है बीच में वहां पर रहते हैं, ना उनमें खुद में परिवर्तन आता है ना किसी और में परिवर्तन लाते हैं। इसके विपरीत वे पदार्थ जो किसी भी प्रकार से ना तो स्वयं जलते हैं ना दहन की प्रक्रिया में सहायक होते हैं, उन्हें गैर दहनशील पदार्थ कहलाते हैं। जैसे कि पानी, लोहा, पत्थर, मिट्टी, रेत, ये सारे जो हैं नॉन कंबस्टेबल चीज़ें हैं, मतलब गैर दहनशील चीज़ों के अंतर्गत आते हैं। अब अगर हम बात करें, अगर आपसे कोई पूछे कि भाई दहन को आप कितने प्रकारों में बांट सकते हैं, तो दहन को हम तीन तरह से डिवाइड कर सकते हैं, मतलब कंबशन को हम तीन प्रकार से बता सकते हैं कि तीन प्रकार का दहन हो सकता है। पहला कौन सा है, तो तीव्र दहन, रैपिड कंबशन। इसमें बहुत तेजी से काम होगा, तो इस प्रक्रिया में ईंधन बहुत कम समय में जलकर ऊष्मा एवं प्रकाश उत्पन्न करता है। इसको विस्फोट की भी संज्ञा, मतलब एक्सप्लोजन भी बोल सकते हैं। उदाहरण के लिए विस्फोट पदार्थों का जलना, माचिस की तिल्ली का जलना, ये क्या है, बहुत जल्दी होगा, तो रैपिड कंबशन। इसके अलावा कुछ चीजें होती हैं जिनको मंद दहन कहा जाता है, स्लो कंबशन। इस प्रक्रिया में ईंधन की दहन की दर या दहन का वेग थोड़ा सा कम होता है, जैसे जीवधारियों होने वाली श्वसन की प्रक्रिया। जैसे हमारे अंदर रेस्पिरेशन होता है, वो भी एक तरह का क्या है, कंबशन ही है, लेकिन वो स्लो कंबशन है, वो आपका मंद दहन है। और एक होता है स्वतः दहन, मतलब ऑटो कंबशन। ऑटो कंबशन की बात करें तो इस प्रक्रिया में कुछ विशिष्ट ईंधन सामान्य तापमान पर स्वतः जलने लगते हैं, जैसे कि फास्फोरस की बात करें, ये वायु के संपर्क में आने पर खुद जलने लगता है, तो ऐसी जगहों पर ऑटो कंबशन होता है। तो हम तीन तरीके से बांट सकते हैं दहन को, एक हो सकता है आपका रैपिड कंबशन मतलब तीव्र, एक मंद और एक स्वतः, मतलब auto combustion, slow combustion and rapid combustion. अब देखिए यहां पे तो कंबशन हो गया, लेकिन अगर हम बात करें, अगर आपसे कोई पूछे कि भाई ईंधन को किस प्रकार से आप बांट सकते हैं, तो भाई ईंधन को हम दो प्रकार से बांट सकते हैं। किस किस तरीके से, तो इनकी भौतिक अवस्था के आधार पर, इनकी भौतिक अवस्था के आधार पर बांट सकते हैं, मतलब इनकी फिजिकल स्टेट वाइज, और दूसरा इनकी उत्पत्ति के अनुसार, मतलब इनके ओरिजिन के अनुसार। अब आप सोच रहे होंगे ये किस तरह का प्रकार है, तो देखिए यहां पर अगर हम बात करें तो हम इनको तीन तरीके से सीधे तौर पर बांट सकते हैं। इसमें हो सकता है सॉलिड फ्यूल्स जो ठोस अवस्था में मिलते हैं, द्रव अवस्था की अगर हम बात करें लिक्विड फ्यूल्स, और गैसियस फ्यूल।
मतलब गैसीय अवस्था में कोई फ्यूल मिल रहा है, कोई द्रव अवस्था में मिल रहा है, कोई ठोस अवस्था में मिल रहा है। और उत्पत्ति के अनुसार क्या हो सकते हैं, तो एक हो सकता है नेचुरल फ्यूल और एक हो सकता है मैन्युफैक्चर्ड फ्यूल। मतलब एक हो सकता है प्राकृतिक ईंधन, एक हो सकता है कृत्रिम ईंधन। मतलब कृत्रिम मतलब उसको कहीं ना कहीं इंडस्ट्रीज में, उद्योगों में बनाया गया। तो हम ईंधनों को इस तरीके से दो भागों में वर्गीकृत कर सकते हैं। तो अब देखा जाए तो क्या होता है, यहाँ पर हम जितने भी ईंधन के प्रकार हो सकते हैं उनको यहीं पे मैं बता दे रहा हूँ। जैसे कि भाई सॉलिड ईंधन की बात करते हैं तो सॉलिड जो फ्यूल है, जैसे बहुत सारी चीज़ें आपको सॉलिड फॉर्म में मिल जाती हैं। जैसे जैसे कि अगर हम बात करें, आपने उपले देखे होंगे, कंडे देखे होंगे, काउ डंग, वो क्या है, एक तरह का ठोस है, उसको जलाने पर जो है उष्मा मिलती है, प्रकाश भी मिलता है। तो ये जो एक तरीके का हो गया सॉलिड फ्यूल हो गया। कुछ हमें प्राकृतिक रूप से मिल जाते हैं, कुछ हम उनको बनाते हैं, मतलब हमें कुछ प्रकृति से मिल रहे हैं, कुछ हम हमारी मेहनत से बना रहे हैं। तो उस हिसाब से हमको हर चीज़, चाहे सॉलिड हो, चाहे लिक्विड हो, चाहे गैस हो, दोनों ही मिल सकते हैं, प्राकृतिक भी और मैन्युफैक्चर्ड भी। तो इनको देख लेते हैं। तो देखिए, अब सॉलिड फ्यूल की बात करें, ठोस ईंधन की बात करें, तो ठोस ईंधन में आप देख सकते हैं कौन कौन सी चीज़ें आ जाती हैं। तो इसके अंतर्गत आप देखेंगे तो लकड़ी, ये कैसी है, ठोस है। तो ये किसके अंतर्गत आ रहा है, प्राकृतिक के अंतर्गत आ रहा है, मतलब ये नेचुरल मिल रहा है आपको, ये आप कहीं बना नहीं रहे हैं। वुड को आप कोई इंडस्ट्री में नहीं बनाते हैं कि लकड़ी आपने उद्योगों में बनाना चालू कर दी, वो तो पेड़ से मिलेगी। तो वो कैसी अवस्था में, ठोस अवस्था में। कोयला ठोस अवस्था में। ऑयल शेल, जो ऑयल शेल है ये भी अमेरिका में अभी बहुत ज़्यादा मिले हैं, तो ये क्या है, ठोस अवस्था में। और वहीं पर अगर हम कृत्रिम तौर पर बात करें तो कृत्रिम तौर पर मतलब आर्टिफिशियल तौर पर, जिनको हम क्या कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, जिनकी कहीं ना कहीं हम उद्योगों की मदद ले रहे हैं, केमिकल एनर्जी या केमिकल इंडस्ट्रीज की मदद से इनको परिवर्तित कर रहे हैं। तो जैसे ब्रिकेट्स की बात करें, ये कोयले की राख से बने टुकड़े होते हैं, इनका प्रयोग किया जाता है। फिर खोई, बगासिस जो होता है, जैसे गन्ने का जो बचा हुआ सॉलिड होता है उसको जलाया जाता है, बगासिस कहा जाता है। पुआल, स्ट्रॉ, जिसमें आप देखेंगे स्टबल बर्निंग जो होती है आजकल हरियाणा में, अगर पंजाब की बात करें तो पराली जिसको कहा जाता है, पुआल या पराली बोल सकते हैं, ये भी क्या है, एक तरह का फ्यूल है। इसके अलावा कास्ट की बात करें, कास्ट कोयला जिसको charcoal कहा जाता है, कोक, ये भी कोयले का एक प्रकार होता है। ये सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, ये हमें प्राकृतिक रूप पे नहीं मिल रही हैं, तो ये आर्टिफिशियल हैं। लेकिन ये सारे एग्जाम्पल किसके हैं, सॉलिड फ्यूल के हैं। उपले काउ डंग केक्स जैसा मैंने एग्जाम्पल दिया था, ये सारे के सारे सॉलिड फ्यूल्स हैं। और सॉलिड फ्यूल्स में भी हमने यहाँ पर दोनों को बांट दिया है, एक तो प्राकृतिक तौर पर और दूसरा कृत्रिम तौर पर। तो उस तरीके से आप बता सकते हैं कि भाई कुछ हैं जो नेचुरली बन रहे हैं और कुछ हैं जो आपके आर्टिफिशियली मैन्युफैक्चर हो रहे हैं।
इस तरीके से हमने सॉलिड को पढ़ा है, ऐसे ही क्या हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, द्रव ईंधन भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है। तो अब लिक्विड में अगर हम बात करें तो हमें मिलता है क्या, पेट्रोलियम। इस ये तो हमें प्राकृतिक तौर पे मिलता है, लेकिन हम क्या करते हैं, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, पेट्रोलियम का आसवन करते हैं और उससे बहुत सारे पदार्थ निकालते हैं। तो ये कहाँ होता है, रिफाइनरियों में होता है। तो इसमें आप जो भी एग्जाम्पल देख रहे हैं, पेट्रोलियम के आसवन डिस्टिलेशन से प्राप्त petrol, diesel, kerosene, ये सारे पदार्थ क्या हैं, ये सारे आपके आर्टिफिशियली बनाए हुए पदार्थ हैं। इसके अलावा कोलतार, बिटुमिनस कोयले के आसवन से प्राप्त गाढ़ा तरल, ल्यूब्रिकेटिंग ऑयल्स जो होते हैं, बायोडीजल, ये सारे एग्जाम्पल्स इसके अंतर्गत आ जाते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपका गैसीय ईंधन पे आ जाते हैं। गैसीय ईंधन मतलब आपका यहाँ पर गैसियस फ्यूल हो गया। तो गैसियस फ्यूल भी हमें दो तरह से मिलता है, एक प्रकृति से जो मिल रहा है प्राकृतिक गैस। अब इस प्राकृतिक गैस को हम लेकर आ गए रिफाइनरियों में और वहां पर फिर हमने बना दिया क्या, उनसे मैन्युफैक्चर्ड फ्यूल। तो ये जो है कृत्रिम तौर पर जो ईंधन बनाए गए हैं गैसियस अवस्था में, कौन कौन से हैं, तो CNG, compressed natural gas, liquid natural gas, coal gas, producer gas, जल गैस, वाटर गैस जिसको कहा जाता है, एलपीजी जो आपके घरों में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, और बायोगैस। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर फ्यूल्स को वर्गीकृत किया है। अब इनका जो एकदम डिटेल्ड क्लासिफिकेशन है कि भाई क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकती है, इन सारी चीज़ों को मैं डिटेल में आपको पढ़ाऊंगा। तो आज की क्लास में हमने जस्ट इनका क्लासिफिकेशन देखा है, वर्गीकरण देखा है, क्या दहन होता है, क्या कंबस्टेबल मटेरियल होते हैं, क्या आपका फ्यूल्स होते हैं और कैसे एनर्जी से जुड़ा हुआ है। इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं, इनको आप आंसर करेंगे। Which type of coals gives more amount of heat after combustion, किस प्रकार का कोयला दहन के बाद अधिक मात्रा में उष्मा देता है? तो आप अपना दिमाग यूज करके बताएंगे, नहीं तो मैं अगली क्लास में आपको बताऊंगा ही। एंथ्रासाइट, पीट, लिग्नाइट या bituminous. Anthracite, peat, lignite, bituminous में से कौन सा है? इसके अलावा अगला क्वेश्चन है, which fuels causes least pollution, कौन सा ईंधन सबसे कम प्रदूषण करता है? diesel, coal, एलपीजी या हाइड्रोजन गैस? diesel, कोयला, एलपीजी या हाइड्रोजन गैस। इसके आंसर्स आपको कमेंट सेक्शन में देने हैं। इसके अलावा कोई डाउट्स हैं सोशल मीडिया हैंडल पे जुड़ सकते हैं। लेक्चर की पीडीएफ ऊपर दिए गए टेलीग्राम ग्रुप से आप डाउनलोड कर लेंगे। और भी कोई तरह के डाउट्स होंगे तो मुझे जरूर बताएंगे। Thank you very much for watching this. Have a great day.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.